तो हेलो गाई चोन क्रेसिंस्की की न्यू अपकमिंग फिल्म इफ का टिजर ट्रेलर आउट करवा दिया गया है और इस फिल्म को हम लोग 14 मईड 2024 को देखने वाले हैं और इस फिल्म के बारे में और भी बाते करेंगे लेकिन चलिए उसके पहले हम लोग इसके ट्रेलर को देख लेते हैं थ्री टू वण लेट्स गो रेया रेनोल्स वाट इफ अविधिन यू बलीब्ड वाजरिया ये कैसा जीव है वाई इसलिए और ये हम आपक एंपाने जीव प्रिंगे जीए कैसा सबसे करेंगे ये डिया कार्रा बाईगे ईसलिए लेगे भी आपको अब आरे देके आपको अपके ज़्म के सब्सक्राइब इमेजनेरी फ्रेंड इसके हो आप वही बोले हा इपसी बोले हा यह एलिया ने के आनिमल्स उस समझ बने ही आ रहा है यह एलिया में कैसे आ गया है इस फिल्म में दिखाया जाएगा इस फिल्म में दिखाया जाएगा अपनी में दिखाया यह फिटेश कि विए इस लिए ने की विए राइहन डिखें दो पेली वीची फिल्म में Portal रायान रेयोड्स पेले दो देखना है पड़े गागा आ शीके यह कैसा कैसा भाई एनिमल ही सब के पास आग निकल रहा है तो गाईश ट्रेलर तो आपको समने में आई गया होगा इसमें क्या होता है कि एक छोटी बच्ची होती है जिसके कुछ इमेजनरी फ्रेंड्स बन जाते हैं यह जो इमेजनरी फ्रेंड्स होते हैं वो उस छोटी बच्ची को खुस रखने के लिए कुछ न कुछ करते ही रहते हैं इस फिल्म में आपको रेयान रेनोर्स, कैली फ्लैमिंग और फियानो सौग के साथ और भी टेलेंटेड अक्टर्स इमेजनरी फ्रेंड्स को भाई सोबर करते हुए नजर आएंगे इफ में हमें कुछ हुमन्स के रोल में नजर आएंगे तो वही पर कुछ इमेजनरी फ्रेंड्स के रोल में नजर आएंगे जैसे कि रेयान रेनोर्स, कैली फ्लैमिंग और फियोना सौग यह हमें हुमन्स के रोल में नजर आएंगे, वहीं पर बात करें imaginary friends की, तो Steve Carroll Emily Blunt, Fiovy Waller, Bridge, ये हमें imaginary friends के रोल में नजर आने वाले हैं Chris Sinski ने कहा कि इफ movie मैंने अपने बच्चों के लिए बनाई है क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये quiet place उनको देखने की इजाजत है तो मैंने सोचा क्यों नएक ऐसी movie बनाई जाए जिसे बच्चे इंजवाई कर सके आगे उन्होंने रेयार रेनोर्स और केली फ्लेमिंग को भी ठेंक यू बोला इस adventure movie का पार्ट बनने के लिए बाकी मैं आप पर एक काम छोड़ता हूँ कि आप थोड़ी अश्च टोरी को और डिस्क्राइब करें comment section में हो सकता है मुझे अश्च टोरी समय में ना आई हो और जितना मैं समझ पाया श्च टोरी को मैंने आपको बता दिया तो अब आपका काम है कि आप श्च्च टोरी को अगर समझे हैं तो describe कर दे